ओम नमः शिवाय। Live Saral Samagri में आपका स्वागत है। आज एकादशी की इतनी अत्यंत आवश्यक विधि आपको बताएंगे। यदि आपके परिवार में धन की या आपके परिवार में पति पत्नी के बीच में या सास ससुर के बीच में मन मुटाव हो रहा हो और आपने इसको दूर करने के लिए बहुत से उपाय करके देख चुके हैं, आपको बिल्कुल भी अच्छा परिणाम नहीं मिला है, तो यदि आप इस छोटी सी विधि को करते हैं तो आपके परिवार में जो भी मनमुटाव हो रहा है या आपके पति पत्नी के बीच में कोई मनमुटाव हो रहा है या आपको बहुत ज़्यादा धन की कमी है, तो आप यदि इस विधि को करते हैं तो आपको किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं होगी। क्योंकि एकादशी की ये विधि बहुत ही ज़्यादा प्रचंड मानी गई है। पुराणों में भी बताया गया है कि एकादशी पर की हुई विधि बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली होती है। और एकादशी वाले दिन किस चीज़ को हाथ नहीं लगाना चाहिए, किस चीज़ का सेवन नहीं करना चाहिए, उससे पहले मैं सभी साधक साध्वियों को बताना चाहूँगा कि आप इस विधि का किसी भी गलत कार्य के लिए प्रयोग ना करें, क्योंकि ये विधि बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली होती है। एकादशी वाले दिन कोई भी छोटी से छोटी विधि भी आप यदि करते हैं वो भी बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली होती है, तो इसे किसी गलत कार्य के लिए प्रयोग ना करें। तो आइए जानते हैं हमें क्या करना है। आपको एकादशी वाले दिन, जैसे कि आज एकादशी है, यदि आप आज के दिन तुलसी के ग्यारह पत्ते लेते हैं और ग्यारह पत्ते लेने के बाद आपने भगवान विष्णु जी के चरणों में आपने इन पत्तों को चढ़ाने हैं। और जब आप भगवान विष्णु जी के चरणों में आप चढ़ा रहे हो तो आपने प्रार्थना करनी है, जो आपकी मनोकामनाएं हैं वो आप बोले। ऐसे नहीं कि मेरा ये भी हो रहा है, मेरा ये भी हो। आपने एक ही कामना जिससे बहुत ही ज़्यादा परेशान है वही आप प्रार्थना करें और उसके बाद प्रभु के चरणों से तुलसी के पत्ते को उठाकर आपने अपने रसोई घर में जितने आपके बेडरूम हो वहाँ पर, और बेडरूम में भी आपने ध्यान रखना है कि टॉयलेट ना हो, उस रूम के साथ अटैच है तो आप उस घर में ना रखें, क्योंकि वहाँ से नेगेटिव वाइब्रेशन जो आती है, नेगेटिव एनर्जी जो आती है वो इसको भी नेगेटिव कर देती है। तो आप ऐसे स्थान पर ना रखें जहाँ पर ऐसी गलत चीज़ें हो। और रखने के बाद जब आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाती है तो आपने इन पत्तों को जहाँ जहाँ आपने रखे हैं वहाँ से निकाल कर आपने पीपल के पेड़ के नीचे आपने इसे थोड़ा सा खड्डा खोद कर आपने दबा देना है। आपकी इस छोटी सी विधि के करने से आपके इतने बड़े बड़े कार्य पूर्ण होंगे जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। और एकादशी वाले दिन आपने चावल का सेवन नहीं करना है, ना ही आपने चावल मंदिर में चढ़ाने हैं, ना ही आपने किसी को दान देना है। आज के दिन चावल को स्पर्श नहीं किया जाता, ना ही चावल का सेवन किया जाता है। तो ये छोटी सी बातें यदि आप ध्यान देते हैं तो आपके सभी कार्य संपूर्ण होंगे। और यदि आप किसी भी समस्या के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो आप नीचे दिए हुए नंबर को व्हाट्सएप पे ऐड करें और अपनी समस्या को व्हाट्सएप मैसेज में छोड़ दें। आशा करता हूँ आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और सभी साधक साध्वी बेल आइकन को दबाना ना भूलें। ओम नमः शिवाय।